हेलो बच्चों, नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद है शानदार, जिंदाबाद, ज़बरदस्त होंगे। बच्चे, रफ्तार बैच की टीम से मिलवाने वाला हूं आपको। और रफ्तार नाम मतलब ऐसा है कि थोड़ा हो सकता है मोटिवेट करे आपको। और रफ्तार हालांकि चीज़ें ऐसा है कि जो railway के नाम में मतलब ये रफ्तार कैसे एक आइडिया आया कि रफ्तार की ही बात होती है, रेल की बात है तो कितनी रफ्तार से चल रही है। बहुत सारे क्वेश्चंस आपने मैथ्स में देखे होंगे, तो वहाँ हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो रफ्तार बैच में आपकी पढ़ाई भी रफ्तार से चले, ये हमारी कोशिश रहेगी। और उससे पहले मैं आपको थोड़ा बता दूं बैच के बारे में। रफ्तार बैच आठ सौ उनचास रुपये इसकी कॉस्ट रखी गई है। डी ट्वेंटी कूपन कोड लगाने से तेईस, चौबीस, पच्चीस तारीख तक ये छः सौ अस्सी में मिल जाएगा। छब्बीस तारीख से कॉस्टिंग यही हो जाएगी बच्चों। और कैसे परचेज करें ये पूरा प्रोसेस है कि भाई आप यहाँ रफ्तार बैच देखें या तो स्लाइड व्लाइड कर लें या पेड क्लास पे जाएं। वहाँ पर जाएंगे तो फिर रफ्तार बैच आपको ढूंढना पड़ेगा। जस्ट अप्लाई कूपन और डी ट्वेंटी कूपन कोड में लिखें और छः सौ अस्सी में बैच हो जाएगा तुरंत। ठीक है, पर ये कोड भी तभी तक काम करेगा जब तक आपका मतलब पच्चीस तारीख डेमो चलेगा। बच्चे, कॉम्बो बैच की बात करूं तो कॉम्बो उन बच्चों को सोच कर लाया गया था कि बहुत सारे बच्चे कह रहे थे सर हम तो एनटीपीसी में भी हैं, तो फिर अब हम क्या करें। तो एनटीपीसी और group d में बहुत सारी चीज़ें कॉमन हैं, बिल्कुल कॉमन है, पर अब इसके लिए बहुत अलग से आपको फीस ना देनी पड़े। मान लीजिए किसी एनटीपीसी वाले बच्चे को एनटीपीसी का भी पढ़ाई करनी है और group d की भी, तो वो कॉम्बो बैच ले, वो इलेवन डबल नाइन है इसकी कॉस्टिंग। हालांकि कॉम्बो ट्वेंटी कूपन कोड इसमें भी चलेगा पच्चीस तारीख तक नाइन सिक्सटी, यानी अगर आप छः सौ अस्सी में वो बैच लेते हो तो दो सौ साठ एक्स्ट्रा खर्च करने से आपको दोनों चीज़ें अवेलेबल हो जाएंगी। आप कहोगे फ़र्क क्या है? फ़र्क है साइंस का। तो साइंस का ही फ़र्क है क्या? हाँ, मैथ रीजनिंग उसी लेवल के हैं, इसमें कोई बात ही नहीं है, बट जीएस भी वही टीम करा रही है, टीचर अलग अलग है मैथ्स के और रीजनिंग के। अब आप कहते हो कि सर मैथ्स मुझे वो चाहिए, कोई कहेगा मुझे राहुल तेवतिया सर से पढ़ना है, कोई कहेगा मुझे रीजनिंग संदीप सर से पढ़नी है। तो अगर ऐसा है तो कॉम्बो में फिर वो दोनों टीचर अवेलेबल हैं, आप कोई सा भी किसी से पढ़ सकते हो। ठीक है, चलो। <clears throat> और लाइव क्लासेस रिकॉर्डेड के रूप में इसमें भी रहेंगी, डाउट ग्रुप रहेगा, क्लास नोट्स आपको मिलेंगे और मॉक टेस्ट हर संडे मिलने वाला है। ठीक है बच्चों, तो नाइन सिक्सटी में दोनों बैचेस पच्चीस तारीख तक मिलने वाले हैं। टाइम टेबल एक बार नोट कर लेंगे। सुबह आठ बजे मैथ्स की क्लास हो रही होगी आकाश शर्मा सर की, साइंस की क्लास सुबह नौ बजे हो रही होगी। तीन टीचर्स हैं साइंस में, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के लिए अलग अलग। आप जानते हैं कि फिजिक्स आपको धर्मेंद्र सर पढ़ाते हैं, बायोलॉजी आपको भावना मैम पढ़ाती हैं और केमिस्ट्री राहुल पालीवाल सर हैं। ठीक है, बारह बजे से राहुल शर्मा सर की बहुत डिमांड हो रही थी उस टाइम पे जब एनटीपीसी में मैंने संदीप सर को बैच दिया तो बच्चे कह रहे थे हमें राहुल शर्मा सर से पढ़नी है। तो बस मैंने आपको बोला कि अगर आप एनटीपीसी भी पढ़ रहे हैं तो फिर आप कॉम्बो की तरफ शिफ्ट करिए, आपको दोनों टीचर्स अवेलेबल हो जाएंगे, राहुल शर्मा सर भी वहाँ रहेंगे। ठीक है, तो दोनों बैच आपके ओपन रहेंगे, तो दोनों टीचर्स भी आपके लिए अवेलेबल हैं। बारह बजे से इनकी क्लास है, पॉलिटी की क्लास है अजीत सर की। हालांकि ये क्लास, ये क्लास और ये क्लासेस ये कॉमन ही होंगी, साइंस अलग होगी क्योंकि साइंस का वेटेज ज़्यादा है। साइंस बहुत खास मानी जाती है group d का। group d का बच्चा अगर डरता है ना इस, इस बैच के अंदर किसी चीज़ से, group d वाला बच्चा सिर्फ साइंस की क्लासेज करना चाहता है। सर मैथ रीजनिंग जीएस तो मैं पढ़ता हुआ आया हूँ, मुझे स्पेशल क्या चाहिए, साइंस चाहिए। इसलिए इसकी साइंस कॉमन नहीं कराई हमने एनटीपीसी के साथ, इसकी अलग ही चलेगी, अलग टाइमिंग पे, क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल्स वगैरह भी एड ऑन होंगे। ठीक है, क्या केमिस्ट्री में हो चाहे फिजिक्स, दोनों में न्यूमेरिकल्स आते हैं इसके। बच्चे ज्योग्राफी एंड इकोनॉमिक्स शाम को छः बजे क्लासेस हैं, ये एनटीपीसी वाले से ही मैच करेंगे। और स्टैटिक जी के कॉन्वीर सर, जिनकी क्लास में आपको मालूम है कि क्लास ख़त्म होते होते आपको क्लास जब ख़त्म करते हो तो सब चीज़ें याद हुई मिलती हैं, ये वही टीचर्स हैं। तो अभी मैं सबको बुला लेता हूँ, तो प्लीज़ एक बार सारे टीचर्स आ जाएं और बच्चों को थोड़ा सा एक कॉन्फिडेंस मिलता है जब उसके सामने उसको रोज़ पढ़ाने वाली टीम एक साथ खड़ी हुई मिलती है। तो, तो बात करेंगे पहले कि कुछ डिफरेंस क्या एनटी, बहुत सारे बच्चों के मन में होगा कि सर एनटीपीसी के मैथ्स और group d के मैथ्स में कितना डिफरेंस है या क्या खास करना पड़ेगा, मेरा तो मैथ्स बहुत वीक है, मैं जीरो लेवल से स्टार्ट करूंगा तो क्या मैं अभी मैथ्स को कवर अप कर सकता हूं। मैं आराम से कह सकता हूं कि अभी group d का आठ महीने पेपर नहीं है, इतने आठ महीने पेपर नहीं होने वाला, क्योंकि अक्टूबर नवंबर दिसंबर, दिसंबर में जाकर के एएलपी का स्टार्ट होगा, उसके बाद आपका टेक्नीशियन, उसके बाद आपका आरपीएफ, ये क्रम चलने वाला है। तो एक एक का कम से कम एक एक महीने से ज़्यादा एग्जाम चलता है बच्चों, और फिर एनटीपीसी जिसका हो सकता है डेढ़ महीने एग्जाम चले। तो अगर दिसंबर में ये स्टार्ट भी हो गए तो इतना लंबा प्रोसेस है एग्जाम का कि इसका नंबर मई जून से पहले नहीं आएगा। ठीक है, तो ये मतलब जो संभावनाएं दिख रही हैं वो ये हैं। ऐसा भी हो सकता है कि और भी लेट हो, पर इससे पहले नहीं हो सकता इस किसी भी तरीके से। ठीक है, चलो अब बात करेंगे पहले मैथ्स की कर लेते हैं आकाश शर्मा सर से। तो मैथ्स को आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करें कि बच्चे को एक तो ये चाहिए, इस बच्चे को ये काफ़ी वीक होता है कि group d का बच्चा एकदम जीरो लेवल से मैथ्स चाहिए।
जी।
और कुछ बच्चों की ये शिकायत रहती है क्योंकि आपको कभी-कभी ना एक घंटे में तीस क्वेश्चन या पैंतीस क्वेश्चन आरपीएफ में कराने पड़ते हैं, तो सर बहुत तेज चलते हैं, कमज़ोर बच्चों को उतना बढ़िया नहीं सिखा पाते, कुछ तो बहुत ही खुश हैं।
जी। जी।
तो मुझे लगता है कि वो वाली बात पर भी आपको थोड़ा बोलना पड़ेगा ताकि इनको ये विश्वास आ सके। जी।
जी सर। तो नमस्कार प्यारे बच्चों, जैसा कि अभी मैं रेल रक्षक बैच है सर हमारा आरपीएफ वाला, कांस्टेबल एसआई, तो लगभग पिछले तीन महीने से आरपीएफ के जो एग्जाम्स हैं, चाहे एनटीपीसी हो, group d हो, हाँ जी
हाँ हाँ हम्म हाँ सर ही पढ़ा रहे हैं। आरपीएफ बहुत बड़ा बैच है और आपको मानते हो कि आरपीएफ में सबसे ज़्यादा बच्चा rwa से पढ़ रहा है, उसमें सर ही पढ़ा रहे हैं, हर एक बच्चा संतुष्ट है बैच के अंदर।
जी
जी।
जी तो उसको जो इसका सिलेबस है ना railway का, इसको हम लगभग पिछले तीन महीने से बहुत गहन अध्ययन कर रहे हैं सर।
हम्म।
आरपीएफ कांस्टेबल एसआई के चक्कर में हमने group d के भी बहुत सारे एग्जाम्स देखे हैं और उसमें एनटीपीसी के भी एग्जाम्स देखे हैं, rrb जेई के एग्जाम्स भी, प्रैक्टिस सेट भी चलते हैं, तो उसमें सभी क्वेश्चंस मिक्स करके आते हैं।
हाँ। हाँ।
तो इसमें लेवल इतना बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन सिलेबस थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो मैं इतना विश्वास ज़रूर आप लोगों को दिला सकता हूँ कि सिलेबस को, जैसे सर ने बताया अभी बहुत टाइम है, पर इसको हम बहुत एक अच्छे टाइम से, मतलब आपको प्रैक्टिस का काफ़ी टाइम मिल जाएगा, उससे पहले बहुत अच्छे तरीके से बिल्कुल जीरो लेवल से मैथ्स को, जैसे तीस नंबर का बताते हैं सर वेटेज तीस, लेकिन अट्ठाईस नंबर का आसपास आता है मैथ्स।
हम्म।
दो क्वेश्चन एज के बढ़ते हैं तो उन्हें रीजनिंग में अगर काउंट करें तो मैथ अट्ठाईस का बैठा, बाकी तीस है तो हम तीस नंबर का पूरा सिलेबस जो होगा उसको बहुत शानदार तरीके से और बहुत जीरो लेवल से लेके चलेंगे, ताकि हर एक बच्चे को जो बहुत कमज़ोर भी है उसको भी ये सारी चीज़ें समझ आए।
हम्म। हम्म। हम्म बहुत बढ़िया। तो बच्चे एक तो बात यह है कि जैसे मैथ्स की क्लास है, इसको सर करा रहे होंगे और आप सोच रहे हो कि सर सात आठ महीने हैं, तो सात आठ महीने मैथ्स पढ़ना पड़ेगा हमें, क्या इतने दिन में कोर्स ख़त्म होगा? नहीं, कोर्स हम समय पे ख़त्म करेंगे। मैथ्स हो सकता है चार महीने तक भी ख़त्म हो, बाकी सब्जेक्ट तीन महीने में सब कुछ ख़त्म हो जाएगा।
जी।
तो हमारा टारगेट है मैथ्स को छोड़ करके हम दिसंबर तक पूरी तरह से सिलेबस हर चीज़ का कंप्लीट कर देंगे, क्योंकि दिसंबर में इसके फॉर्म आएंगे। हो सकता है हम दूसरा बैच भी लेकर के आए उस उस समय, पर यह बैच तब तक कंप्लीट हो चुका होगा। और जो दूसरा बैच लाएंगे भी ना, तो जो बच्चों का इसमें एडमिशन होगा उन सब बच्चों के लिए आज वादा कर रहा हूँ, पहले भी किया है, फ्री ऑफ कॉस्ट उसमें एडमिशन हम लोग देंगे। उन बच्चों को जो इस बैच को लेंगे, वो वाला group d का बैच जो दिसंबर में फॉर्म आने पर आएगा फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। बस फायदा फिर इस बैच को अभी क्यों ला रहे हैं, तभी ले आते, पर कुछ बच्चे अभी से तैयारी करना चाहते हैं कि सर मेरे को तो group d की ही तैयारी करनी है और मैं इसी से सारी आस लगा के बैठा हूं, तो मुझे कुछ तैयारी करने के लिए चाहिए। तो इस वजह से उन बच्चों के प्रेशर में ये बैच हम लेकर के आए हैं। आपने देखा होगा, वरना तो इसको एनटीपीसी जिस दिन लाए थे उसी दिन ले आते हैं।
और बहुत सारे बच्चों का ऐसा प्रेशर आया कि हमें पढ़ना ही rwa से है और बैच भी आपसे चाहिए और group d का चाहिए, ठीक है। तो फिर हमें बच्चों के अकॉर्डिंग चलना पड़ता है। चलिए अब बात करते हैं, और बस सही भी है उनकी कि यार पाँच साल में वैकेंसी आई है, छः साल में वैकेंसी है, अगली कब आएंगी नहीं पता, तो फिर हम तैयारी क्यों ना करें अभी से, और तब करेंगे फॉर्म आने पे, तब सब करेंगे, तो बेहतर समय ये है। तो ये बात उनकी जायज थी जिसका हमारे पास कोई जवाब नहीं था, इसलिए बैच आया। आगे बात कर लेते हैं रीजनिंग की। तो राहुल शर्मा सर प्लीज़ आ जाएं और थोड़ा रीजनिंग के बारे में एक्सप्लेन करें कि group d की कैसी रीजनिंग आती है, एसएससी से जैसी है या कुछ पैटर्न में पहले अब बदलाव हुआ, 2019 में भी एग्ज़ाम हुआ, 2022 में भी एग्ज़ाम हुआ 19 वाली भर्ती का, तो क्या बदलाव देखने को मिलता है?
धन्यवाद सर। नमस्कार दोस्तों, आ, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मैंने दोनों एग्जाम जो प्रीवियस ईयर हुए हैं उनको एनालिसिस किया है बहुत शानदार तरीके से, क्योंकि उसमें जो 2019 में और 2022 में हमको डिफरेंस देखने को मिला था रीजनिंग में, वो ये था कि पिछली बार नॉन वर्बल के क्वेश्चन की जो संख्या थी वो अच्छी खासी थी, यानी कि हर शिफ्ट में हम देखें तो पाँच से छः क्वेश्चन तक हमको मिल रहे थे।
हम्म मतलब ये 2018 में भर्ती आई थी, 19 में जो एग्ज़ाम हुआ
हाँ हाँ, 19 में जो एग्जाम हुआ था उसमें पांच से छह क्वेश्चन नॉन वर्बल के पूछे जा रहे थे हर शिफ्ट में, जिसमें फिगर काउंटिंग भी था।
नॉन
लेकिन इस वाले एग्जाम में 2022 में जो हुआ है, इसमें नॉन वर्बल के क्वेश्चन ना के बराबर, मतलब मैं कहूंगा कि किसी कोई शिफ्ट में कोई एक आध क्वेश्चन पूछा गया हो तो पूछा गया हो, वरना मैंने बहुत सारी शिफ्टों का एनालिसिस किया है तो उसमें कोई क्वेश्चन नहीं मिला नॉन वर्बल से।
हम्म नहीं है। हम्म
दूसरी बात, यहां जो अब 2022 में जो एग्जाम हुआ था उसमें sitting arrangement, order sequence, conditional number, letter sign, ये तीन चैप्टर ऐसे थे जिनका वेटेज पांच से छह क्वेश्चन तक था हर चैप्टर का।
अच्छा, इन तीन चैप्टर से,
हाँ, ये तीन चैप्टर बहुत ज्यादा पूछे गए थे।
और ये मुश्किल भी होते हैं बच्चे के लिए।
हाँ, ये टाइम टेकिंग भी होते हैं। अगर मैं सीटिंग अरेंजमेंट और ऑर्डर सीक्वेंस की, क्योंकि वहां मंजिल वाले क्वेश्चन जो होते हैं कि पांचवी मंजिल पर बैठा है वो बच्चा, छठी मंजिल पर है, इस तरीके से, तो वो टाइम टेकिंग होते हैं।
हम्म हम्म
तो हमको वो क्वेश्चन करने भी हैं और वो आसान भी होते हैं क्योंकि उसमें सारा डाटा हमको दिया जाता है। बस बच्चे उसको इस चीज को लेकर डरते हैं कि ये बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन वो हाथ आ, होता बहुत आसान है क्योंकि जितना ज्यादा हमको डाटा दिया जाएगा उतना ही क्वेश्चन आसान लगेगा फिर वो।
हम्म
तो उनको हम किस प्रकार से करेंगे तो वो हम क्लास में सारी चीजों को बताएंगे बिल्कुल शानदार तरीके से। लगभग लगभग मैं कहूं आराम से हमारा जो पूरा सिलेबस है वो पचपन साठ क्लासों में अच्छे से बहुत शानदार तरीके से कवर हो जाएगा। तो आइए मिलते हैं कल सोमवार यानी कि तेईस तारीख को अपने वाले समय दोपहर के बारह बजे।
बहुत बढ़िया। तो राहुल शर्मा सर की बातों से आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि इन्होंने group d का बहुत अच्छे से एनालिसिस कर लिया और अब ये तैयार हैं कल से आपको 12 बजे रीजनिंग की क्लास लेने के लिए। आगे अब बात कर लेते हैं बच्चों जीएस की। जीएस के हमारे पास अभी एक ही रिप्रेजेंटेटिव हैं और बाकी जो है बाकी टीचर्स अभी है नहीं अवेलेबल यहाँ पे स्टूडियो में, इसलिए नहीं आ पाए। और बाकी क्लास में अपने समय पर बिल्कुल हाजिर होंगे। हो सकता है कि जो ज्योग्राफी वाले टीचर हैं अरुण सर, वो तेईस को ना लेकर के चौबीस को क्लास लें, और समय पर आ गए तो तेईस को भी ले सकते हैं, क्योंकि अभी थोड़े आउट ऑफ स्टेशन है। बाकी अजीत सर से ही हम जान लेंगे कि जीएस के क्या राज हैं और कैसे पेपर आता है। जी।
Thank you sir. तो नमस्कार साथियों। दोस्तों अगर मैं बात करता हूं जीएस की, तो यहाँ पर मैं स्पेशल अगर पॉलिटी की बात कर लूँ, जैसे मैं पॉलिटी की क्लास आपकी ले रहा हूँ, तो पॉलिटी में group d में बहुत ज़्यादा डिटेल तो नहीं पूछा जाता है, लेकिन क्वेश्चन ठीक ठाक आते हैं, अच्छे खासे क्वेश्चंस आ जाते हैं। यही अगर मैं कंपेयर कर लूँ एनटीपीसी से, तो उसमें अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि ये क्लास कॉम्बो बैच में भी जाएगी, तो अगर उसी डिटेल में हम लेकर चलेंगे, मतलब फुल डिटेल में लेकर चलेंगे, आपको ये टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि भाई हम group d में पढ़ रहे हैं तो कहीं ऐसा ना हो हमें एनटीपीसी में एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ जाए। नहीं, आपको पूरी डिटेल में पढ़ाया जाएगा, हर वो पॉइंट जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो वो मैं पॉलिटी में कवर करता हुआ चलूंगा। और जीएस की अगर बात कर लें तो group d में अच्छे खासे क्वेश्चंस तो रहते ही, लेकिन पॉलिटी से नॉर्मल क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा नॉर्मल भी पूछ लिए जाते हैं कि राष्ट्रपति कौन से आर्टिकल में बन जाता है, इस तरीके के क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं। लेकिन अगर एनटीपीसी की बात कर लूँ तो राष्ट्रपति से संबंधित उसकी चुनाव की प्रणाली भी पूछ ली जाती है, जो चुनाव प्रणाली होती है किस देश से ली गई है, कुछ इस प्रकार के क्वेश्चंस भी आते हैं। तो मैं पूरा डिटेल में लेकर चलूंगा, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। कल एक बजे मेरे साथ आप लोग जरूर जुड़िएगा।
जी।
धन्यवाद।
और अब बात करेंगे साइंस के लिए, जो सबसे ज़्यादा फोबिया होता है इस बच्चे के अंदर कि साइंस बहुत मुश्किल आती है। और पिछली बार 2022 में मुझे याद है अभी भी एग्ज़ाम हुआ था 2019 वाले का, तो धर्मेंद्र सर ने लास्ट टाइम पे कुछ न्यूमेरिकल वाली क्लास भी लगाई और कुछ स्पेशल क्लास भी लगाई थी, क्योंकि न्यूमेरिकल से बहुत बड़ा डर था बच्चे के अंदर, और उन क्लासेस को बच्चों ने बहुत सराहा था कि सर फिजिक्स की ये क्लास, भावना मैम ने भी उस टाइम पे बहुत एक्टिव रही, बायोलॉजी की रेगुलर क्लास चली और उन क्लासेज, हाँ केमिस्ट्री भी चली थी, उन क्लासेज से बच्चे कुछ जो लिमिटेड क्लास कराई एंड टाइम पे आ, उस पे यूट्यूब पे, तो बहुत बहुत फ़ायदा उन बच्चों को दिया और बहुत सारे बच्चे खुश हुए कि केवल इन क्लासेस से मतलब हमारा पेपर मिल गया। तो ये एक्सपीरियंस है इन टीचर्स के पास पिछले वाले बैच का या पिछले वाले उसका भर्ती का। तो अभी बात करेंगे कि इस वाली भर्ती में उस एक्सपीरियंस के आधार पर और क्या ऐड ऑन करना चाहेंगे और कैसे साइंस को कवर अप करेंगे सर।
नमस्कार दोस्तों, तो यहाँ पर हम railway की साइंस को लेके चार टॉपिक्स पर बात करेंगे और उसमें हम ये जानेंगे कि आखिर railway की साइंस इतनी खास क्यों है। तो देखिए, पहला मुद्दा आता है आपका सिलेबस।
तो जब भी अक्सर आप लोग पूछते हैं कि क्या इसके पढ़ने से ये कवर हो जाएगा या इसका क्या सिलेबस है, तो मेरे पास सिर्फ एक ही उत्तर होता है इसका कि देखिए, अगर साइंस आ रही है किसी भी एग्ज़ाम में जीएस के अंदर, तो आप ये मान लें कि उसका स्तर नॉर्मल लेवल है और वो बहुत ही कम स्तर की पूछी जाएगी और सिलेबस भी उसका थोड़ा सा है। लेकिन जिस भी परीक्षा में साइंस अलग से दी हुई होती है तो आप ये मान लें कि वहाँ पर एक वाइड सिलेबस आपको कवर करना पड़ेगा, ज़्यादा सिलेबस कवर करना पड़ेगा। अब यहाँ पे मैं स्तर की बात करूँ तो देखिए, अगर group d की साइंस को आप देखें, हो सकता है आपने कभी वो ना पढ़ी हो, तो पहली बार अगर आप उसको देखें न्यूमेरिकल के कारणों से आपको लगे कि वो बारहवीं स्तर की या बीएससी स्तर की साइंस पूछी जाती है, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप टेंथ क्लास की यूपी बोर्ड या सीबीएसई बोर्ड की बुक उठा के देख लीजिए। अब एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम है तो दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, पांच चैप्टर ही यूपी बोर्ड में है, पांच ही सीबीएसई बोर्ड में है। पांचों चैप्टर से ही आपको पिछले साल का हर एक प्रश्न मिलेगा और पांचों में से भी दो प्रश्न, दो चैप्टर से विशेष तौर पे, एक तो आपका प्रकाशिकी हो जाएगा और एक आपका इलेक्ट्रिसिटी हो जाएगा। तो ऐसा हम हर बार तो नहीं कहेंगे कि केवल दो चैप्टर से आएगा, लेकिन मैं ये वादा आपसे ज़रूर करूंगा कि देखिए, group d में टेंथ स्तर की साइंस पूछी जाती है तो वो टेंथ ही स्तर की है, सिर्फ न्यूमेरिकल्स के कारण आपको थोड़ा सा उससे डर लग जाता है। मैं बात करूंगा न्यूमेरिकल्स की, तो कुल प्रश्नों की संख्या जो आपकी रहेगी 25 में से 8 से 10 फिजिक्स के क्वेश्चंस होंगे, जिसमें से 4 से 5 न्यूमेरिकल्स रहेंगे। अब जैसा कि आप, आपको सर ने बताया कि एग्ज़ाम से पहले हमने 7 क्लास न्यूमेरिकल्स की ली थी और उस क्लास में मैं देखता था कि बच्चे जिन्होंने कभी न्यूमेरिकल भी नहीं देखे वो भी न्यूमेरिकल सीख रहे थे। इसलिए नहीं कि मैंने कुछ बहुत स्पेशल कराया था, सिर्फ इसलिए क्योंकि न्यूमेरिकल्स के डर से उन्होंने कभी न्यूमेरिकल्स को देखा ही नहीं और उस क्लास में उन्होंने जाना कि कितने आसान न्यूमेरिकल्स उसमें आते हैं। मेरे कहने का अर्थ है कि आप में से कोई भी इतना नासमझ नहीं होगा कि जिसको अगर वो चीज़ें समझाई जाएं तो वो ना कर लेंगे। जैसे मैं एग्जांपल दूं, सिर्फ फोर्स देगा, डिस्प्लेसमेंट देगा, गुणा करनी होगी और आपको कार्य बताना होगा। मतलब बस आपको पता होना चाहिए कि कार्य का सूत्र ये होता है। ये हो गई बात। उसके बाद आपका एक बहुत बड़ा सवाल यहाँ पे निकल के आएगा कि हमारे पास एनटीपीसी का बैच है, क्या हम एनटीपीसी की साइंस से ही group d की साइंस को कवर कर सकते हैं? तो देखिए, मैंने कहा आपको वहाँ जीएस के अंदर साइंस आती है तो वहाँ पे स्तर थोड़ा सा इसकी तुलना में कम रहेगा और सिलेबस भी वहाँ पे कम रहेगा।
हम्म।
लेकिन चूंकि यहाँ पे अलग आती है तो यहाँ पे स्तर भी उससे थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा और सिलेबस भी हल्का सा ज़्यादा रहेगा। बाकी वहाँ न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाते हैं, यहाँ न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं। तो अगर सर ने आपको अलग से साइंस की क्लासेस group d के लिए दी हैं तो वो बड़ा सोच समझ के दी हैं। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप group d के लिए साइंस को बिल्कुल अलग ही तरीके से प्रिपेयर करें। बाकी प्यारे दोस्तों, मिलते हैं तेईस तारीख को सुबह नौ बजे और वहाँ पे हम डेमो में देख रहे होंगे कि किस किस तरीके से हम क्वेश्चंस की स्ट्रेटजी को लेकर चलते हैं। धन्यवाद।
बहुत बढ़िया से अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया और बच्चों में कॉन्फिडेंस आ गया होगा कि मैं फिजिक्स का हमारे पास एक अच्छा टीचर है। बात है कि भाई अभी हमारे पास केमिस्ट्री के सर यहाँ हमारे बीच में नहीं है, न्यूमेरिकल वाली टेंशन भी आप उन सर पे छोड़ दिए क्योंकि केमिस्ट्री में भी न्यूमेरिकल आते हैं group d के अंदर। हालांकि केमिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट में न्यूमेरिकल मिलने नहीं चाहिए, पर कुछ मिले हैं पिछली बार। तो भाई राहुल पालीवाल सर करा रहे होंगे केमिस्ट्री को। अब बात करेंगे कि बायोलॉजी क्वीन का नाम मैम को अगर दिया गया था तो वो group d के बैच से ही इनको मिली है ये संज्ञा। तो आप समझिए कि अगर बच्चों ने ये संज्ञा दी है तो और group d के बैच से दिया, वो अभी तक चली आ रही है, तो अब निश्चित तौर पर कि मैम ने बायोलॉजी में कितना शानदार पढ़ाया होगा और कितने बच्चे से कितने अच्छे से बच्चे को सिखा पाई होंगी, तभी बच्चे इस तरह की संज्ञा किसी को देते हैं। तो मैम प्लीज़ बायोलॉजी के बारे में।
नमस्कार बच्चों, जैसा कि धर्मेंद्र सर आपको पहले ही बता चुके हैं कि जो group d होती है उसमें साइंस का वेटेज काफ़ी अच्छा होता है। तो सर ने बताया कि फिजिक्स जो होती है एनटीपीसी से थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा ज़्यादा लेवल आप लोगों का group d में मिलेगा। लेकिन अगर मैं बायोलॉजी की बात करती हूँ तो यहाँ पर सिर्फ हमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस का ही डिफरेंस देखने को मिलता है। एनटीपीसी में थोड़े कम क्वेश्चंस आते हैं, जबकि group d की बात करते हैं तो बायोलॉजी के क्वेश्चंस का वेटेज बढ़ जाता है। जबकि अगर मैं लेवल की बात करूं तो ज़्यादा अंतर आपको देखने के लिए बिल्कुल नहीं मिलता है। ये बात आप लोगों ने पूर्वा सीरीज जब हुई थी वहाँ पर देखी भी होगी कि क्वेश्चंस जो आ रहे थे बायोलॉजी से बहुत ही सिंपल या मॉडरेट लेवल के आ रहे थे, बहुत ज़्यादा हायर लेवल की बायोलॉजी नहीं आ रही थी।
हम्म।
तो अगर आप मेरे साथ क्लास में जुड़कर बायोलॉजी करते हो तो मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ बच्चों कि बहुत आसान तरीके से, बहुत ही सरल उदाहरणों के साथ मैं आपको बायोलॉजी याद कराऊंगी और बहुत अच्छे से आप एग्जाम के अंदर बायोलॉजी के जो क्वेश्चंस हैं वो कर कर आओगे। आप लोग बस आ, हमारे साथ क्लास में जुड़े और क्लास में जो जो चीज़ें, जो जो टॉपिक मैं आपको बताती हूँ कि इनके बहुत अच्छे से आपको करना है, बहुत अच्छे से ये एग्जाम्पल आपको याद करना है, बस आपको वो करना है। तो बच्चा जुड़ना ना भूले हमारे साथ। जो हम क्लासेस शुरू करेंगे पहले फिजिक्स के साथ शुरू करेंगे, तो तेईस तारीख में आप लोग सुबह नौ बजे फिजिक्स की क्लास से जुड़ेंगे। उसके बाद जैसे ही आपकी फिजिक्स खत्म होगी मैं आपकी बायोलॉजी की क्लासेस शुरू कर दूंगी। Thank you.
हाँ, और बायोलॉजी के बाद केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगी।
Chemistry.
चलिए बहुत बढ़िया। और सभी टीचर्स से आपने बात कर ली, कुछ टीचर्स नहीं हैं तो क्लासेस में अवेलेबल होंगे। नमस्कार, धन्यवाद।